आज का DICTATION 80 शब्द प्रति मिनट स्टार्ट होगा पाँच सेकंड बाद। स्टार्ट। उपाध्यक्ष महोदय, सरकार द्वारा पेश की गई रिपोर्ट को देखने से ऐसा मालूम होता है कि इन कामों के लिए जिस धन का उपयोग होता है वह केंद्र सरकार द्वारा, राज्य सरकारों द्वारा और कुछ गैर सरकारी संस्थाओं द्वारा उपलब्ध कराया जाता है। रिपोर्ट के अनुसार जितना धन इन कार्यों पर खर्च करने के लिए दिया जाता है उतना धन पूरी तरह से खर्च नहीं हो पाता है। मैं यह नहीं कह सकता कि आवश्यकता से अधिक धन दिया जाता है या कार्यकर्ताओं को यह धन प्राप्त नहीं हो पाता। मेरा कहना तो यह है कि जितना धन दिया जाता है उसका पूरा उपयोग हो और संबंधित अधिकारियों का कहना पड़े कि इस कार्य के लिए जितने धन की आवश्यकता थी उतना धन नहीं मिल पाया और मजबूर होकर उस कार्य को बीच में ही रोकना पड़ा। महोदय, जहां तक राज्य सरकारों का संबंध है, बहुत सी राज्य सरकारें अभी तक इस कार्य में रुचि नहीं ले रही है। वे इस कार्य को उपेक्षा की दृष्टि से देखती है। केंद्र सरकार के अधिकारियों ने इस बात की शिकायत की है कि बहुत सी राज्य सरकारों ने अनेक पत्र भेजने के बाद भी अभी तक अपनी रिपोर्ट नहीं भेजी है। मैं चाहता हूं कि सरकार इस ओर ध्यान दे। राज्य सरकारों पर दबाव डाला जाए कि वे इस दायित्व के प्रति सजग हों और केंद्र सरकार को इस कार्य में पूरा पूरा सहयोग दें। जहां तक गैर सरकारी संस्थाओं का संबंध है, आयोग ने अपनी रिपोर्ट में इस प्रकार का संकेत दिया है कि केवल कानून या सजा के द्वारा ही इस समस्या का समाधान नहीं हो सकता है। इसके लिए अत्यंत आवश्यक है कि सामाजिक वातावरण भी तैयार किया जाए। इस सदन के माननीय सदस्य जानते हैं कि हमारे देश में आज़ादी के बहुत पहले से ही अनेक गैर सरकारी संस्थाएँ इस कार्य को कर रही हैं। उन्होंने समाज में व्याप्त बुराइयों को दूर करने के लिए बहुत काम किया है। मेरा अपना विचार है कि इस प्रकार की ज़िंदगी जितनी संस्थाएँ इस समय देश में कार्य कर रही है, सरकार उनके साथ पूरा सहयोग करे और उनको सहायता दे, ताकि वे और अधिक उत्साह से काम कर सकें। इन संस्थाओं के द्वारा सामाजिक स्तर पर हम जितना भी प्रचार कर सकें, वह हमारे देश और हमारे समाज के लिए बहुत उपयोगी सिद्ध होगा। सभापति महोदय, आज हमारे देश में जो ऊपर से लेकर नीचे तक शिक्षा दी जा रही है, उसमें व्यवस्था ही एक कारण है, जिसकी वजह से शिक्षा का स्तर गिरता जा रहा है। मेरा अपना विचार है कि जो शिक्षा प्रणाली है और जिस रूप में शिक्षा दी जा रही है, वही अनुशासनहीनता का भी कारण है। अपने देश और प्रदेश में हर एक की अपनी अपनी भाषा है और वह बालक जो इस देश में पैदा हुआ है, जो अपनी मातृभाषा की गोद में पला है, उसको यदि अपनी मातृभाषा में ही शिक्षा दी जाए तो मेरा विचार है कि शिक्षा का स्तर ठोस हो सकता है। जो सबसे बड़ी भूल और कमी सरकार के द्वारा दी जाने वाली शिक्षा के संबंध में हो रही है, वह यह है कि बालक की मातृभाषा में शिक्षा न देकर उसको उस भाषा में शिक्षा देने की व्यवस्था की गई है, जो हमारे देश या प्रदेश की भाषा कभी रही ही नहीं। मेरा अभिप्राय विदेशी भाषा अंग्रेज़ी से है। मैं यह मानकर चलता हूँ कि जब से यह भाषा इस देश में आई है, चाहे वह किसी कारण से आई हो, इसे आप भी और इस माननीय सदन के सदस्य भी जानते हैं कि उससे बुरे परिणाम ही निकले हैं, कोई भलाई नहीं हुई है। इस देश को जो हानि हुई है, वह किसी से छिपी नहीं है। हम देख रहे हैं कि हमारे यहाँ जितना फ़ैशन बढ़ रहा है और जितनी वेशभूषा बिगड़ रही है, वह सब अंग्रेज़ी भाषा के ही कारण है। समाप्त।